हिमांचल प्रदेश के चंबा शहर से 85 किलोमेटर की दूरी पर बसे मणी महेश में भगवान भोले मणी के रूप में दर्शन देते हैं इसी कारण मणी महेश कहा जाता है इसे धौला धार पांगी वा जांसकर परवत श्रिंखलाओं से घिरा ये कैलाश परवत मणी महेश कैल हुई इसके बारे में अलग-अलग बिचार हैं लेकिन कहा जाता है कि हाँ भगवान शिव ने कई बार अपने भक्तों को दर्शन दिये हैं तेरह हजार पांच सो फुट की उचाई पर किसी प्राक्रितिक जील का होना किसी दैवी शक्ति का प्रमान है आईए मणी महेश यात्रा के बारे में जाने कुछ और हो चकता थियो आस्था के साथ रोमान्च भी हिंदू धर्म गरंथों के अनुसार हिमालय की धौलाधार पांगी और जान्सकर श्रिंखलाओं से घिरा क्यलाश परवत मणी महेश के नाम से प्रसिद्ध है श्रिक्रिष्ण जन्माष्टमी भादरपद कृष्ण अष्टमी से श्रिराधा अष्टमी तक लाखोश रधालू पवित्र मणी महेश जील में स्नान के बाद कैलाश परवत के दर्शन के लिए यहां पहुँचते हैं पहाणों, खड़ों, नालों से होते वे मणी महेश जील तक पहुँचने का रास्ता रोमान से भरपूर है मनी महेश यात्रा को अमरनाथ यात्रा के बराबर माना जाता है जो लोग अमरनाथ नहीं जा पाते हैं वे मनी महेश जील में पवित्र स्थान के लिए पहुँचते हैं अब मनी महेश जील तक पहुँचना और भी आसान हो गया है यात्रा के दौरान भर्मौर से गौरी कुंडे तक हेलिकाप्टर की विवस्ता है और जो लोग पैदल यात्र करने की शौकीन है उनके लिए हडसर, धंचो, सुन्द रासी, गौरी कुंड और मनी महेश जील के आसपास रहने के लिए टेंटो की विवस्ता भी है मनी महेश कैलाश की भागोलिक स्थिटी, शैव तीर्थ स्थल मनी महेश कैलाश शिवाचल प्रदेश में चमबा जिले के भरमौर में है, मानेता के नुसार पांसो पचास ईस्वी में भरमौर मरुवंश के राजा मरुवर्मा की राजधानी थी, मनी महेश कैलाश के लिए भी पैदल या घोड़े खचरों की सवारी कर ही सफरता है होता है चमबा भरमौर और हडसर तक सड़क बनने से पहले चमबा से ही पैदल यात्रा शुर्व हो जाती थी हडसर से मणी महेश के लाज 15 किलोमेटर दूर है महिलाएं गौरी कुंड में करती हैं सनान गौरी कुंड पहाड़ों से घिरी हुई है देखने वालों की ठकावट को चनभर में दूर कर देती है बादलों में घीरा के लाज परवत शिखर दर्शन देने के लिए कभी-कभी बाहर आता है इसके दर्शन उपरांत ही तपस्या सफल होती है होते हैं नील मणी के दर्शन हिमाचल सरका ने इस परवत को टर्कॉइस माउंटेन याने की वैदुर्य मणी या नील मणी कहा है मणी महेश में क्यलाश परवत के पीछे जब सूर्य उदय होता है तो सारे आकाश मंडल में नीली मच हा जाती है और कीरणे नीली रंग में निकलती मानेता है कि क्यलाश परवत में नील स्टमी पर होता है राज्य सरकार ने यात्रियों को ले जाने के लिए एक निजी हैली टैक्सी संचालग को नुमति दी है हेलिकॉप्टर लोगों को आधार शेवर भरमौर से पवित्र जील से किलोमेटर पीछे गौरी कुंड तक ले जाएगा एक तरफ का किराया 3900 रुपे प्रतियात्री तै किया गया है इस बार हेलिकॉप्टर के सुईधा भरमाणी माता मंदिर से शुरू की जाएगी कैसे पहुंचे मणी महेश यात्रा हडसर से शुरू पैदल शूरू होती है भरमौर से मणी महेश 17 किलोमेटर चंबा से करीब 82 किलोमेटर और पठान कोट से 220 किलोमेटर की दूरी पर है पठान कोट मणी महेश कैलाश यात्रा के लिए निकटतम रेलवे स्टेशन है जबकि कांगड़ा हाइवाई अड़ा नजदी की हाइवाई अड़ा है ट्रैकिंग पैदल मार्क भी शिव के परवती स्थानों के साथ जोड़ी हुई शर्थ है कैल कैलाश आदि कैलाश या मणी महेश कैलाश सभी दुर्गम पर फीले स्थानों पर है इसलिए यहां जाने वालों के लिए एक व्यक्ति का सिहत मंद होना निवार है जरूरी गरम कपड़े वदवाएं भी हमेशा सांथ हो मणी महेश जील के लिए सालाना यात्रा के अलावा ही जाया जा सकता है मई सितंबर वा अक्टूबर का समय इसके लिए उप्यूक्त है रोमांच के शौकीनों ने धरमिशाला वा मनाली से कई ट्रैकिंग रूट्स भी मड़ी महेश जील के लिए खोज निकाले है चेह हजार फुट की उचाई से शुरू होती है पैदल यात्र माच डिगरी तक गिर सकता है यात्रा मार्ग पर मौसम का भी बिगड़ सकता है लिहाजा अपने साथ चाता विंचीटर रीन कोट वा वाटर प्रूफ जूते लिकर जाएं बारिश में सामान गिला नहों इसके लिए कपड़े वानने खाने पीने के चीज़ें वाटर यात्रा मार्ग में काफी उतार चड़ाव हैं इसलिए चपल पहन कर यात्रा ना करें केवल ट्रैकिंग शूस ही पहन कर यात्रा करें यात्रा के दौरान किसी तरह का शॉट कट ना लें क्योंकि खतरनाक वाज जान लिवा हो सकता है खाली पेट कभी भी यात्रा ना करें ऐ आपकी मणी महिश्यात्रा सफल होगी और आपको भी भोले बाबा बोलाएंगे अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिबने रिए इस पेच के साथ और इस वीडियो को शेयर करना बिलकुल न भूले धन्यवाद